प्रियांका जी आज एक अत्यंत गंभीर विशे जो आस्ता से भी जुड़ा है भक्ती से भी जुड़ा है और प्रभूराम को दिये जा रहे भाजपाई दोके से भी जुड़ा है उसे लेकर आपके बीच में उपस्तित हैं मैं बगेर किसी विलंब के उन्हें अनुरोत करूंगा कि वो अपनी बात आपके स्मक्ष रखेंगी आदर्णिय प्रियांका जी ये राममंदर ट्रस्ट द्वारा जो जो जमीने खरीदी गई हैं इस विशे में हैं आप सब को मालूम है पूरे देश को मालूम है कि पूरे दे देश के तक्रीबन हर घर ने गरीब परिवारों ने महिलाओं ने जो बचट की थी उसमें से भी सबने चंदा दी है इस ट्रस्ट और एक अभ्यान भी चलाया गया था चंदा एक अठा करने के लिए घर घर गए चंदा एक अठा किया ये सब की आस्था है और इस पर आज चोट पहुँचाई जा रही है जो सुझेवाला जी आपको फैक्ट्स इसके बाद सुनाएंगे इससे सपष्ट है कि तीन चीज़ें हुई है एक दलितों की जमीन जो खरीदी नहीं जा सकती थी वो खरीदी गई है हड़पी गई है दूसरा की कुछ जमीने जो कम दाम की थी इस तरह से बेची गई की ट्रस्ट को बहुत जादा पैसों के लिए बेची गई इसका मतलब है कि जो चंदा का पैसा है उसके साथ घोटाला किया गया है ध्रश्टाचार किया गया है इसमें एक उधारन है जिससे ये बहुत सपष्ट तरहें से सामने आती है ये बात एक जमीन थी जो 2017 में दो करोड की किसी ने खरीदी उन्होंने 2021 में उस जमीन के दस हजार वर्क मीटर बेचे ट्रस्ट को वो आठ करोड के लिए बेची वो जमीन किसी रवी मोहन तिवारी जी को दो करोड में बेची गई कब बेची उन्निस मिनट बाद ठीक है तो जो दूसरी बारह हजार स्क्वेर मीटर की जमीन है वो जो करोड में रवी मोहन तिवारी जी खरीचे है अनिस मिनट बाद इस सेल डीड में जो रवी मोहन तिवारी जी की सेल डीड है जिसके जरीए वो खरीद रहे हैं इसमें अनिन मिश्रा जी जो सरसंग चालक है डे राम मंदिर ट्रस्ट के ट्रस्टी है वो गवा है और उसमें दूसरे गवा कौन है रिशी के शुपाध है ज तो आयोधिया के मेर साथ हैं, तो ये दोनों गवा हैं, पांच मिनट बाद, पांच मिनट बाद, रवी मोहन तिवारी जी, उसी दो करोड की जमीन को साड़े अठारा करोड में ट्रस्ट को बेज देते हैं, तो अगर ये घोटाला नहीं है, ब्रस्टा चाहरा है, नहीं है तो नहीं है जोडाल की मेर साथ, आज उत्तर प्रदेश सरकार ने कहा एक ये कल कहा थह, कि जांच कौन कर रहा है, जिला अधिकारी के लेविल के अधिकारी कर रहा है, मतलब जिला अधिकारी के स्तर पर ये जाच हो रही है राम मंदिर ट्रस्ट को उच नियायाले के आदेश के अधार पर बैया गया तो ये जाच भी उच नियायाले द्वारा होनी चाहिए क्योंकि जिला अधिकारी के स्तर का इंसान मेयर को नहीं जान सकता यह तो आप सब अच्छी तरह से जानते हैं, क्या हुआ है कि राम मंदिर के आसपास जितनी भी जमीने हैं उस पर लूट लगी हुए, भाजपा के जो नेता हैं और अधिक्पदा अधिकारी हैं और जो सरकारी अधिकारी हैं, श्रीयोगी अधित्यनाथ जी की सरकार के, वो लूट में मिले हुए हैं, और यह तो एक ही मिसाल है, सुझेवाला जी आपको इस पर थोड़ा और बताएंगे, लेकिन वहाँ पर कितनी जमीन हैं, कितने हजारों का घोटाला किया गया हैं नहीं मान। बात यह है कि राम, भगवान राम, मर्यादा, नैतिक्ता के प्रतीक सत्य के पथ पर चलने के लिए तयार, उन्होंने कितना बड़ा बलिदान दिया किस लिए, क्योंकि उन्होंने सत्य के पथ पर चलने का उन्होंने निर्ने लिया था, अब उनके नाम पर भी आप भरस्टाचार करें, पूरे देश की आस्था को ठुकरा रहें, उस पर चोट पहुंचा रहे हैं तो यह बहुत गंबीर बात है इसलिए हम यहाँ हैं